Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes plus live test and quizzes में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हमारे जितने भी कोर्सेज हैं they are very well structured and अगर आप हमारा Subscription लेते हैं तो आपको मिलती है Unlimited Access हमारे जितने भी मटेरियल्स एंड videos हैं उसकी। तो आप हमसे जुड़ेंगे कैसे? अगर आपके पास Android फ़ोन है तो आप गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, अगर आपके पास iOS है तो ऐप स्टोर पे जाके हमारा लर्निंग ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं। एंड उसके बाद लेना होगा आपको NEET UG का <coughs> Subscription. तो हमारे Subscription कई ऑप्शंस में आते हैं, 1, 3, 6, 12, 24। आप देखेंगे कि आ, सबसे ज़्यादा पॉपुलर, सबसे ज़्यादा पॉपुलर और सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड जो पैकेज है वो एक साल या दो साल का है, क्योंकि neet का सिलेबस काफ़ी वास्ट होता है एंड टाइम लग जाता है प्रिपरेशन में। तो आप एक साल में सिर्फ 6000 अगर ऐड करते हैं तो आपको मिलता है दो साल का कोर्स। आप देख सकते हैं यहाँ पे। ऑन टॉप ऑफ that अगर आप मेरा कोड लव टेन, लव टेन यूज़ करते हैं तो आपको सीधे 10% ऑफ मिल जाता है आपकी बेस प्राइस पे। एंड अब मेरी बात कर लीजिए, मेरा नाम Luv Kishore Srivastava है एंड मैं इस समय मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में काम कर रहा हूँ। तो अब लास्ट लेक्चर में मैंने बात की थी आपसे कि ब्लड क्या होता है, जो मेन कंपोनेंट होता है सर्कुलेटरी सिस्टम का ब्लड। ब्लड के अंदर प्लाज्मा जो कि उसका लिक्विड पार्ट है और, अ, सेल्स होती हैं, red blood cells, white blood cells और प्लेटलेट्स। तीनों का काम क्या होता है ये अब आपको समझ में आ गया। प्लेटलेट्स क्लॉटिंग में मदद करती हैं, जो वाइट ब्लड सेल्स हैं उनके कुछ और काम हैं, लेकिन मेन काम होता है उनका इन्फेक्शन से फाइट करना। और रेड ब्लड सेल्स का क्या होगा, वो ऑक्सीजन का कैरियर है, कार्बन डाइऑक्साइड का कैरियर है। तो ये सब बेसिक काम होते हैं। तो हम जब ब्लड की बात करते हैं तो ब्लड इतना सिंपल नहीं जितना दिखता है। थोड़ा सा इसमें क्या होता है कि जितनी भी हमारी आरबीसीज हैं, ब्लड ग्रुप आपने सुना होगा ए, ए प्लस, ए माइनस, ये क्या होता है ये हमको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप आगे चल के जब डॉक्टर बनेंगे तो आपको बेसिक, मान लीजिए कोई एक्सीडेंट हुआ, उसको ब्लड चढ़ाना है, तो ब्लड की कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं होता कि हम किसी का भी ब्लड किसी में चढ़ा देंगे। तो ये ब्लड की कंपैटिबिलिटी किन पैरामीटर्स में रीड की जाती है उसके लिए ब्लड ग्रुप जानना सबसे ज़रूरी होता है। अच्छा, तो अब ब्लड ग्रुप्स की हम बात करें तो ABO blood group का सिस्टम होता है एक, जो हमारे, हमारे अंदर ह्यूमन बीइंग्स में जो ब्लड ग्रुप का सिस्टम होता है उसको एबीओ बोलते हैं। अब एबीओ क्यों बोलते हैं? क्योंकि ब्लड ग्रुप की जनरली ए, बी, ओ या ए बी, ये चार टाइप के ब्लड ग्रुप्स होते हैं, ए, बी, ओ या ए बी।
अब ये ए और बी जो हम बोल रहे हैं ये किस पैरामीटर्स पे डिसाइड किया गया है, तो वही पैरामीटर्स अगर हमको समझ में आ जाए तो हम ब्लड ग्रुप बता सकते हैं कि ये पर्सन ए का ब्लड ग्रुप क्या है, पर्सन बी का ब्लड ग्रुप क्या है। तो अब सबसे पहले हम ये जान लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हिस्टोरिकल एस्पेक्ट से जो आता है कि ये एबीओ सिस्टम जो हम पढ़ रहे हैं ये सबसे पहले दिया किसने था, तो इसकी क्रेडिट जाती है कार्ल लैंडस्टाइनर को। तो याद रखिएगा एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत आता है कि ABO blood group system जो है उसकी डिस्कवरी का क्रेडिट किसको जाता है, तो आंसर होगा कैल, कार्ल लैंडस्टाइनर। अच्छा, अब एंटीजेंस, एंटीजेंस क्या होते हैं? एंटीजेंस कोई भी एंटीजेंस को अगर आप फुल फॉर्म देखेंगे तो दिस इज एंटीबॉडी जनरेटर, ठीक। एंटीजन का मतलब एंटीबॉडी जनरेटर, यानी कि अगर ये चीज कोई भी एंटीजन हमारी बॉडी में आएगा तो हमारे अंदर एंटीबॉडीज जनरेट कर देगा। यही काम होता है, यही मतलब होता है एंटीजन का। एंटीजन पॉलीसैकेराइड भी हो सकता है, पेप्टाइड भी हो सकता है, कुछ भी। अभी के लिए आप ये समझ लीजिए कि एक फॉरेन चीज है जो हमारी बॉडी में आएगी। और एंटीबॉडी, एंटीबॉडी क्या होती हैं? एंटीबॉडी कोई भी चीज़, कोई इन्फेक्शन से लड़ना हुआ, हम इम्यूनिटी में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी आप ये समझ लीजिए कि बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म होता है। एंटीबॉडी उस एंटीजन के अगेंस्ट प्रोड्यूस होगी और उसको भगा देना चाहेगी, उसको मार देना चाहेगी, खत्म कर देना चाहेगी, ठीक। तो अब जो हमारा आरबीसीज हैं, आरबीसीज हैं, एंटीजन क्या होता है? सरफेस पे प्रेजेंट होता है जनरली सारी चीजों के, अधिकतर बैक्टीरिया की सेल आती है उसके ऊपर एंटीजन प्रेजेंट होता है, हमारी सेल्स होती हैं उनके ऊपर एंटीजन। एंटीजन कुछ अलग सी चीज नहीं, जैसे मैंने बताया पॉलीसैकेराइड भी हो सकता है, प्रोटीन भी हो सकता है, ठीक है। तो अब यही चीज आती है आरबीसीज में, तो आरबीसीज की सरफेस पे भी एंटीजन्स प्रेजेंट होते हैं। तो अब इन एंटीजेंस को ही हमको जानना है कि ए टाइप भी हो सकता है, बी टाइप भी हो सकता है, ठीक है। तो अब अगले, अगले, अ, जो मैं आपको इमेज दिखाऊंगा उसके बाद आपको दूसरा सेंटेंस इसमें जो लिखा है कि plasma of different individuals contains two natural antibodies, इसका मतलब क्या हुआ ये मैं आपको अगली स्लाइड में बताता हूं। तो उससे पहले ये पॉइंट जान ले जो मैंने बताया कि हमेशा ब्लड ट्रांसफ्यूजन से पहले चेक करना चाहिए ब्लड ग्रुप, हमेशा चेक किया जाता है, ऐसे नहीं चढ़ाया जाता। गलत चढ़ा दिया गया तो क्या होगा, एक प्रोसेस होता है जिसको बोलते हैं एग्लूटिनेशन। इसमें क्या होता है, जितने भी आरबीसीज हैं वो क्लम्प करने लगते हैं। ये कोगुलेशन नहीं है, कोगुलेशन एक अलग चीज होती है, ठीक है। तो अब वो सब भी बात करेंगे हम लोग आगे धीमे धीमे।
तो अब आप ये डायग्राम देखें, इसमें सबसे ऊपर वाला जो डायग्राम देखें, इस समय उसकी बात कर ली जाए तो एंटीजन मैंने बताया ये रेड ब्लड सेल्स हैं, एंटीजन सरफेस पे प्रेजेंट है, चाहे ए हो सकता है तो वो ब्लड ग्रुप ए हुआ, अगर एंटीजन बी प्रेजेंट है तो वो ब्लड ग्रुप बी हुआ, अगर दोनों प्रेजेंट है तो वो ए बी हुआ, कुछ नहीं प्रेजेंट है तो ओ हुआ। अब आपने देखा ए बी ओ सिस्टम क्यों आ रहा है। टेक्निकली आप उसको याद करने के लिए जीरो बोल सकते हैं, लेकिन वो जीरो नहीं है, का मतलब कि वहां कुछ नहीं है, कोई भी एंटीजन नहीं है दोनों में से। अच्छा, अब इंटरेस्टिंगली आपको ये समझ में आना चाहिए कि एंटीबॉडीज प्लाज्मा में होती हैं, तो किसी आदमी का ब्लड ग्रुप ए है तो उसका क्या मतलब हुआ कि उसकी जो आरबीसीज हैं उसमें ए एंटीजन होगा, लेकिन बी अगर उसमें आ गई तो वो उसको फॉरेन मानेगा। क्यों फॉरेन मानेगा? क्योंकि उसके अंदर एंटीबॉडीज होती हैं बी के लिए होंगी, सीधी सी बात है। ए तो उसका खुद का टाइप है, अगर खुद के अंदर उसके anti A antibodies type A के लिए ही एंटीबॉडी बनने लगी तो वो तो बैठे बैठे मर जाएगा, है ना, क्योंकि उसके अंदर तो जो आरबीसीज है वो ए एंटीजन वाला है। अब वो ए एंटीजन वाले के अगेंस्ट एंटीबॉडी तो बनेगी नहीं, एंटीबॉडी बनेगी जो दूसरा टाइप है। इसीलिए अब ए टाइप ए वाला कोई पेशेंट है उसको आप टाइप बी वाला ब्लड चढ़ा देंगे तो ये जो एंटीबॉडीज हैं उसके अंदर बी के लिए एंटीबॉडीज प्रेजेंट होगी। ऑपोजिट होता है, ये याद रखिएगा, जो एंटीजन है उसके ऑपोजिट एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है। तो एंटीजन एंटीबॉडी दो अलग शब्द है, कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो एंटीबॉडी जो होगी वो बी की प्रोड्यूस, अ, प्रेजेंट होगी, ठीक है। तो इसीलिए हमको यहाँ पे ये ध्यान रखना होता है कि टाइप ए वाले के उसमें टाइप, अ, बॉडी में ब्लड टाइप ए ही चढ़ा दे, बी नहीं चढ़ाएं, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। अच्छा, लेकिन अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर कोई एंटीजन है ही नहीं, बॉडी में कोई एंटीजन है ही नहीं, ठीक है, अब उस केस में क्या होगा? खुद, खुद आप सोच सकते, खुद आप सोच के खुद गेस कर सकते हैं कि अगर एंटीजन है ही नहीं तो एंटीबॉडी जनरेशन का रिएक्शन तो होता ही नहीं। इसीलिए, इसीलिए जो टाइप ओ है जिसमें कोई एंटीजन नहीं है वो किसी में भी चढ़ा सकते हैं, क्योंकि उसकी सरफेस पे कोई एंटीजन ही नहीं है और एंटीजन ही एंटीबॉडी के साथ प्रॉब्लम कर रहा था। तो अगर हम एंटीजन ही गायब कर दें तो वो ब्लड किसी को भी दे सकते हैं। अब लेकिन अब आप ए बी में आए तो यहाँ उल्टी चीज़ हो जाती है। यहाँ क्या होती है कि यहाँ पे कोई एंटीबॉडी होगी ही नहीं, क्योंकि इसमें ए और बी दोनों टाइप के एंटीजेंस प्रेजेंट है, है ना। बहुत इंटरेस्टिंग है ये, इसमें दोनों टाइप के एंटीजेंस प्रेजेंट हैं। अच्छा, अब आप मान लीजिए यहाँ पे हम, हम कहते हैं अगर एंटी ए बॉडी होती तो क्या होता, एंटी ए एंटीबॉडी है, याद रखिएगा, यानी एंटी ए, ए के लिए, ए एंटीजन के लिए एंटी है ये, एंटी बी मतलब बी एंटीजन के लिए एंटी है ये। तो बस यहाँ पे कोई एंटीबॉडी होगी ही नहीं, क्योंकि इसके पास ए बी दोनों एंटीजन है, दोनों में से कोई भी एक एंटीबॉडी प्रेजेंट होती तो खुद इंसान की ही आरबीसीज मरने लगती। इसीलिए इनको आप कोई भी आरबीसीज चढ़ा दीजिए, क्योंकि इनमें एंटीबॉडी है ही नहीं आरबीसीज से, आरबीसी के एंटीजन से एक्ट करने के लिए, इसलिए यूनिवर्सल रेसिपिएंट्स कहलाते हैं। तो ये जो आप राइट साइड टेबल देख रहे हैं, होपफुली ये आपको समझ में आ गई होगी। ABO Blood Group पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं। इसका कंसेप्चुअल आपने देखा कितना सिंपल है, इसके कंसेप्ट्स बस जानने हैं एंड उसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो I hope कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा एंड आपको बेसिक समझ में आ गए होंगे ABO blood grouping का क्या कंसेप्ट है। एंड uh, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करें हम और कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। और मेरा कोड LUV10 यूज़ करके Unacademy से ज़रूर जुड़ें। Thank you.